So my dear students, we are going to read uh, today a dialogue. A dialogue is made up of the words that characters say in the script. The name of the character comes first, followed by a colon and then the words. तो जो डायलॉग होता है उसमें क्या आते हैं, डायलॉग का मतलब है इसमें वो वर्ड्स आते हैं, वो अल्फाज आते हैं, वो बातें आती हैं जो कि कैरेक्टर्स को बोलनी होती हैं। तो स्क्रिप्ट जब कोई डायरेक्टर बनाता है उसमें क्या लिखता है, वो उसमें लिखता है कि कौन सा कैरेक्टर कौन सी बातें बताएगा। फॉर एग्जांपल अगर Androcles है तो वो लिखेगा यहाँ पे, मिसाल के तौर पर Androcles से पहले था सपोज किंग, ओके, अगर हम लिखेंगे किंग क्या बोलता है, ओके, किंग के बाद आएगा सेमी को ऐसे कोलन और इसके बाद बातें, मतलब वो उसको क्या बताना है एग्जैक्टली वो बातें। उसके बाद आएगा Androcles, तो यहाँ पे लिखेगा स्क्रिप्ट राइटर Androcles और उसके बाद उसको क्या बता बातें बोलनी हैं और वो यहाँ पे लिखेगा एग्जैक्टली वही बातें जो Androcles को बतानी है। उसके बाद मास्टर आएगा, मास्टर की जगह कोलन, यानी कि ये होगी उसकी बातें जो कि मास्टर को बताना इसमें है। ओके, सो इस तरह से ये स्क्रिप्ट होता है और इस तरह से डायलॉग होता है और इस तरह से पूरा प्ले चलता है। अब एक्ट और सीन में क्या फ़र्क है, ये दो चीज़ें होती हैं प्ले में, एक्ट और सीन। एक्ट जो है वो थोड़ा बड़ा होता है प्ले में और सीन जो होता है स्मॉलर चैप्टर होता है किसका, प्ले का। Okay, there will be usually a break between the scenes when the curtain falls or there is a blackout. This means that all the lights on the stage will go off to give the actors a chance to go backstage and change their costumes and to allow the stage crew to change the scenery or backdrop on the stage. The backdrop falls usually changes depending on the setting of each scene. तो ब्लैकआउट क्या होता है, अच्छा वहाँ पे जो है प्ले जब होता है तो एक ब्रेक होती है, जब एक सीन ख़त्म होता है फिर दूसरा सीन शुरू हो जाता है। तो हर कोई सीन जो आपने देखा बेटा, अभी हमने देखा पहला वाला जो सीन था वो, वो था कहीं और पे, ओके, उसके बाद चले गए, सीन चला गया जंगल में, Androcles and lion, उसके बाद जंगल के बाद सीन आया वापस यहाँ पे स्टेडियम में, तो सीन चेंज होते गए। तो इसमें जो है ये इतना सीधा ही नहीं चलता है, लीनियरली नहीं चलता है, हम्म, आप सीधे सीधे देखोगे नहीं। मिसाल के तौर पर जब पहले था, पहले था जेल में, हम्म, जहाँ पे Androcles और Benedictus बात करते हैं, उसके बाद सॉरी not jail में, वहाँ पे उसके घर में जहाँ पे वो काम करते थे एज स्लेव्स, ओके, उसके बाद जो है सीन शिफ्ट होता है जंगल में। तो अब जंगल का सीन लाना है इनको, वहीं पे वो सीन नहीं कर सकते, लेकिन जगह कौन सी है, स्टेज है, थिएटर है, तो वहाँ <laughs> जंगल कैसे लाएँगे, वहाँ पे तो फिर बैकड्रॉप में बनाना है, तो फिर इस सीन को काटना पड़ेगा, तो टाइम लगेगा, लिहाजा उसमें जो है ब्लैकआउट आता है, लाइट्स बंद हो जाती हैं, एक्टर्स को भी मतलब वो चाहे उनको कपड़े चेंज करने होंगे या कॉस्ट्यूम या कुछ और।
मतलब अपना जो है ड्रेस चेंज करना होगा। और जो भी सी वो जो स्टेज क्रू होता है, वो जो मेंबर्स होते हैं वहाँ पे एम्प्लॉयज़, उनको सीन बैक बैकड्रॉप सीन जो है, बैकग्राउंड जो है वो भी चेंज करना होता है। यानी कि अब आए जंगल में तो जंगल वाला सीन पीछे दिखाना है। तो ये सारी बातें जो है ये होती है प्ले में, तो इसको बोलते हैं ब्लैकआउट। क्या जब भी स्टेज में लाइट्स चली जाती है या जो एक्टर्स होते हैं वो बैक चले जाते हैं, वो पीछे चले जाते हैं कर्टन के, ताकि वो अपने कॉस्ट्यूम्स चेंज करे और जो क्रू होता है वहाँ पे वो उसका जो है सीन वैसा लाए। जैसा कि फॉर एग्जांपल अगर अभी सीन होगा डरावना सा, तो डरावना सीन ऐसे ही नहीं आएगा। डरावना सीन के लिए वैसी कंडीशन बनानी पड़ती है, रात का टाइम, तेज़ बारिश, तेज़ हवाएँ, आंधियों का खड़कना, वो डरावनी आवाज़ें, तो बन गया डरावना सीन। तो इसी तरह से कोई भी सीन बनाने के लिए वो कैसा होगा उसका जो है बैकग्राउंड बनाना बहुत ज़रूरी होता है। Props are objects that are used in the background or by the character during the performance. तो प्रॉप्स क्या होते हैं? ये वो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि बैकग्राउंड में यूज़ करते हैं कौन? कैरेक्टर्स परफॉर्मेंस के दौरान।